हेलो फ्रेंड्स, तो काफ़ी बड़ा अपडेट है और इसके बारे में बात करना तो बनता ही है। काफ़ी समय से हम सुन रहे हैं कि यूट्यूब शॉर्ट्स जो है मोनेटाइज हो रहे हैं। हमने सुना कि अर्ली 2023 में ये मोनेटाइज होने वाले हैं, लेकिन कब होंगे ये किसी को भी नहीं मालूम था। तो फिलहाल मैं अपने वाई टी स्टूडियो को देख रहा था, तो वहाँ पे ऊपर एक मैसेज फ्लैश होता है कि अब हमारे जो है shorts मोनेटाइज हो रहे हैं। अच्छा, इसके साथ में एक और यहाँ पे खबर निकल के आई है कि एक तो shorts मोनेटाइज हो रहे हैं, shorts मोनेटाइज कब हो रहे हैं ये मैं आपको बताऊँगा। दूसरा इसमें यहाँ पे है कि YPP जो प्रोग्राम होता है हमारा यूट्यूब पार्टनरशिप प्रोग्राम, उसके भी कुछ रूल्स चेंज हो रहे हैं। तो दोनों के बारे में जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो अगर आप भी अपना यूट्यूब स्टूडियो खोलेंगे तो वहाँ पे आपके ऊपर ये मैसेज फ्लैश हो रहा है। तो अंदर चलते हैं तो हमें काफ़ी डिटेलिंग मिलती है। मैं आपको थोड़ा सा इसमें समरी में समझा देता हूँ कि यहाँ पे क्या बोलना चाह रहे हैं ये लोग। तो यहाँ पे साफ साफ इन्होंने लिखा हुआ है कि अर्ली 2023 से YPP पार्टनरशिप प्रोग्राम में थोड़े से चेंजेस होंगे। और अर्ली 2023 का मतलब ये है कि ये जो है मिड जनवरी में होगा, यानी कि जनवरी के आधे में कभी भी 15-16 जनवरी को काफ़ी सारे चेंजेस आने वाले हैं। अब ये चेंजेस क्या हैं, सबसे पहले हम समझते हैं कि जो shorts हैं उनका Monetisation का क्या criteria रहने वाला है। तो shorts monetisation का जो criteria है वो ये है कि लास्ट 90 डेज़ में, मतलब कि अक्टूबर 2022 से लेके अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जो जनवरी का आधा मान लो, इस समय तक अगर आपके 10 मिलियन वैलिड public views होते हैं shorts के ऊपर और आपके पास हज़ार सब्सक्राइबर हैं, तो आप YPP पार्टनरशिप प्रोग्राम के लिए एलिजिबल होते हैं। यानी कि आप एलिजिबल होने का मतलब ये है कि अब आप अपने चैनल को रिव्यू भी डाल सकते हैं कि आपको YPP चाहिए। अब एक्सेप्ट होना रिजेक्ट होना वो आगे की बात होती है। और अगर आपको YPP का एक्सेप्टेंस मिल जाता है तो 1 फरवरी से आपके shorts पे एडवर्टीजमेंट आना स्टार्ट हो जाएंगे और उसका आपको रेवेन्यू शेयरिंग मिलेगा। तो रेवेन्यू शेयरिंग में आपको कितना मिलेगा, जो भी आपका रेवेन्यू होगा वो 45% रेवेन्यू आपको दिया जाएगा, बाकी का यूट्यूब रख लेगा अपने और खर्चों के लिए। इसी के साथ जो पुराना YPP का जो फॉर्मेट है, eligibility criteria, वो भी वहीं पे रहता है। यानी कि आपको 1000 सब्सक्राइबर तो चाहिए और 4000 घंटे चाहिए जो कि आपके होने चाहिए लॉन्ग फॉर्म ऑफ वीडियोस पे, तो भी आप YPP के लिए qualify कर जाते हो। मतलब कहने का तात्पर्य सिर्फ ये है कि अब YPP को qualify करने के लिए दो तरीके हैं। या तो आप अपने shorts पे लास्ट 90 डेज़ के ऊपर 10 million views, public valid views लेके आए, ओके, और आपके पास 1000 सब्सक्राइबर होने चाहिए। या फिर पुराना मेथड तो है ही कि आपको 1000 सब्सक्राइबर चाहिए और 4000 घंटे का वॉच टाइम आपके पास होना चाहिए long form of the videos पे। दोनों ही तरीके से आप qualify कर जाते हैं YPP के लिए। YPP के लिए आप जैसे ही qualify करते हैं, it means कि आप लॉन्ग फॉर्म ऑफ वीडियोस के लिए भी qualify कर गए हैं और शॉर्ट फॉर्म ऑफ वीडियोस यानी कि shorts के लिए भी qualify कर गए हैं। किसी भी तरीके से आपको अगर YPP मिलता है तो आप दोनों पे ही एलिजिबल हैं एड रन करने के लिए और उसमें रेवेन्यू शेयरिंग करने के लिए। लेकिन इसमें आपको थोड़ा सा मैं क्लियर कट एक बात बता दूं कि ऐसा नहीं कर सकते हैं कि अगर आप YPP को qualify करना चाह रहे हैं लॉन्ग फॉर्म ऑफ वीडियो के स्टाइल से, तो आपके जो shorts के जो वॉच टाइम वो काउंट होगा, वो काउंट नहीं होगा। आपके shorts के वॉच टाइम जो होंगे वो काउंट नहीं होंगे। shorts बेसिकली यहाँ पे व्यूज़ के फॉर्मेट में काउंट हो रहा है कि आपके नंबर ऑफ द व्यूज़ कितने हैं। तो लास्ट 90 डेज़ में अगर आपके पास 10 मिलियन व्यूज़ आते हैं तो आप YPP के लिए qualify कर जाते हैं। साथ में आपके पास हज़ार सब्सक्राइबर तो होने ही चाहिए। और अगर आपके पास हज़ार सब्सक्राइबर हैं और इससे पहले ही आप अपने लॉन्ग फॉर्म ऑफ वीडियोज़ में 4000 घंटे का वॉच टाइम ले लेते हैं तो भी आप YPP के लिए qualify कर जाते हैं। तो ये दोनों के दोनों चीज़ें अलग-अलग हैं, लेकिन एक बार अगर आपको YPP मिल गया तो आपको सारे के सारे एडवांटेजेस, सारे के सारे फीचर्स वो मिलेंगे जो कि आपको मिलते हैं। यानी कि अगर आप किसी भी तरीके से YPP ले लेते हैं तो लॉन्ग फॉर्म ऑफ वीडियो भी आपको मोनेटाइज हो गया और आपका शॉर्ट भी हो गया। उसी तरीके से जो एग्जिस्टिंग यूट्यूबर्स हैं ऑलरेडी जिनके पास YPP है, जिनके पास हज़ार सब्सक्राइबर से ज़्यादा हैं और 4000 घंटे उनके पास ऑलरेडी हो चुके हैं, वॉच टाइम हो चुके हैं, तो उनके लिए क्या रहेगा? क्या उनके लिए ऑटोमेटिकली ये short form of the video first of February से खुल जाएगा? यस, खुल जाएगा उनके लिए, लेकिन उनको एक एग्रीमेंट एक्सेप्ट करना पड़ेगा। एक एग्रीमेंट जो आता है वो सभी के पास आएगा, जो कि मिड फरवरी में आएगा, सॉरी मिड जनवरी में आएगा। उस एग्रीमेंट को आप एक्सेप्ट करेंगे और 1st Of February से आपके shorts भी मोनेटाइज हो जाएंगे। तो अगर आपके पास ऑलरेडी YPP है फ्रॉम द अर्लियर मेथड तो भी आप shorts के लिए qualify करते हैं, लेकिन हाँ आपको साइन कुछ एग्रीमेंट करना पड़ेगा जो कि आपको ईमेल्स पे आ जाएगा। और जो भी नए यूट्यूबर्स हैं उनके पास दो मेथड हैं जिसमें से भी वो ईजिली qualify करना चाहें या कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, क्योंकि आजकल हम देख रहे हैं कि shorts वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल होती हैं और बहुत ही ईजी होता है अगर आप एक अच्छे shorts बनाते हैं। इसमें एक criteria और भी है कि आपका जो शॉर्ट है वो ओरिजिनल होना चाहिए। ऐसा नहीं करिए कि आप किसी का भी शॉर्ट उठा लें या कोई भी वीडियो उठा लें उससे shorts बना लें, तो आपके अंदर कुछ ना कुछ इसमें ऑथेंटिसिटी रहनी चाहिए, क्योंकि आप चाहे घंटे qualify भी कर लें, आप वॉच नंबर ऑफ व्यूज़ भी qualify कर लें, उसके बाद भी आपका जो चैनल है वो रिव्यू पे जाएगा और रिव्यू पे जाने के बाद उनको अगर कोई भी ऐसी कुछ इसमें कुछ खामियां दिखती हैं तो फिर ज़रूरी नहीं है कि आपको YPP मिले। सेम वेज आपको जो भी Monetisation की पॉलिसीज़ हैं, एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड जो पॉलिसीज़ होती हैं, एडवर्टाइज़र फ्रेंडली गाइडलाइंस है, वो सब के सब फॉलो करनी है। उसके बाद मतलब eligibility criteria is different thing, लेकिन YPP आपका एक्सेप्ट होता है या नहीं होता है वो अगेन काफ़ी चीज़ों पे डिपेंड करता है। लेकिन खुशखबरी ये है कि अभी जो है काफ़ी रिलैक्सेशन है कि YouTube शॉर्ट से भी आप अपने आप को qualify कर सकते हैं YPP के लिए, और पुराना मेथड तो रहना ही वाला है। और सबके लिए बड़ी खुशखबरी वाली बात यह है कि YouTube Shorts आखिरकार मोनेटाइज हो जाएंगे 1 फरवरी से। आप देखेंगे कि इसमें एडवर्टीज़मेंट आने लगेंगे, वो किसी फॉर्मेट में होंगे, वो हम आगे चल के देखेंगे कि किस फॉर्मेट में ये एडवर्टीज़मेंट रहने वाले हैं, बैनर के फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में हो सकता है। तो ये जानकारी जो है मुझे आपको देनी थी, क्योंकि ये मैसेज अभी एक घंटे पहले आया था, लेकिन मैंने भी देखा और जैसे ही मैंने देखा तो ये मैंने वीडियो आपके लिए बना दी है। बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसे लगी, बाकी शेयर करिए, Subscribe करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।